नमस्ते माई डियर स्टूडेंट्स आप लोगों का यूट्यूब की क्लास में स्वागत है बी ए पार्ट सेकेंड के सेकेंड पेपर के लिए हम लोग एक बार फिर से एक ने चैप्टर की चर्चाल शुरू करेंगे आज हमारी किताब के आखिरी लेशन पर हम बात करेंगे ये जो किताब है दस एक नंकी इसके आखिरी चैप्टर का नाम है क्याक्टस और कमल लक्ष्मी नाराय रंगा इसके एक नंकी कार का नाम है इस एकांकी के 20 नंबर के निभन धात्मक प्रश्न के उत्तर के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया जाएगा जैसा कि आप सबको पता है मैं बनाती आ पिछले अध्यायों के लिए भी यह आपको दिया गया है इस अध्याय की चर्चा हम शुरू करें तो यह दो नवियुकों की पहानी है दो संभांत परिवारों में पड़े लिखे परिवारों में दो नौजवान हैं जो नशे की लत्का शिकार हो जाते हैं नशे की लत्का शिकार वो कैसे हो जाते हैं जिंदगी अंतता उनको कहां ले जाती है किस तरह उनको इसकी गिरफ्त से छूपते हैं किस तरह उनको आत्मग्रानी होती है बोध होता है इन सब पर इस एकांकी के माध्यम से चर्चा की जाएगा सबसे पहले मैं बता दी इस एकांकी के पात्रों के मारे में यशोदा, नरेद्र, इंस्पेक्टर, सबिस्पेक्टर, कांस्टेबल, रमेश, पृतम, हिम्मत, मोहिनी, राखी और पूनम ये इस एकांकी के सभी पात्रों के नम है जब पाता उठता है तो सुत्रधार ने या निर्देशक ने आदी रात का समय दिखाया है आधी राग का समय है और उस्थान एक मद्यम वर्गी ये परिवार का शेहन कप्ष एक होता है गरीब का कमरा एक होता है बहुत अमीर का कमरा एक होता है मिडल क्लास पैमिली का कमरा और इस मिडल क्लास में भी अलग-अलग पढ़ते हैं इसमें बिडल कलास के किसाम वो सकते गाउं के सरपंच भी हो सकते हैं। गाउं के सरपंच के पास वैसी टाम जाम की चीज़े नहीं होगी जैसे शहर के प्राविट कर्मचारी के पास हो सकती हैं। तो लेयर्स हैं, अलग-अलग रूत्वा हैं, रूजियां हैं, तो ये एक सिक्षक के घर का कमरा है, एक अगेर औरत कपने में छट पटा रही है, चेहरे पर दुख तनाव सिर इदर इदर पटक रही है, उसने दोनों हाथों से एक फ्रेम जटित फोटो छाती से चिपका रख इस घर में एक महिला है, जो नीद में सो रही है, लेकिन नीद में ही उसने कोटो अपने छाती से चिपका रख बढ़ बढ़ा रही है, दोनों हाथों से कभी चेहरे को थाम लेती है, कभी छट पटाती है, और अचानक फुक और भुटन इतना बढ़ गया कि सहर नहीं हुआ और वो हर बढ़ा कुट बढ़ती है, हम लोग कई बार छोटे बच्चे थे तो डर जाते तो नीद में भूते, डायन, चुडे, जो कि सच में नहीं होते हैं, लेकिन हमारे सामने किमवदंतिया, निजंधरी कथाए, मिथक, इतने फूठे हुए हैं, इतने रूपों में हमा यह जो गिंब है, चरितर है, कालपनिक चरितर ही सही, हम इसे डरते हैं, और निकल भी जाते हैं, अगर आपको समझ आ जाए, आप में रिजनिंग पावर आ जाए, आपको तर्प करने लगें, विवेक शक्ति आपकी जागरत हो, तो एक उम्र के बाद आपको पता चल जाता हैं, यह चीज़ें नहीं होती, बच्पन में मुझे बहुत डर लगता था कि मेरा पीछा एक सफेग बस्त्रों वाली कोई महिला कड रही है, लेकिन लंबे टाइम तक डरते डरते, एक दिन मैंने पीछे मूर के ही हूँ, देख लिया, तो दूर दूर तक पूरी सड़क खा पाए, उनको कुछ चीजों ने अपने अवरित्त में ले रखा है, तो वो समझ नहीं पाते हैं, जिस दिन पढ़ने लगेंगे, सोचने लगेंगे, शायद वो भी कह दें, कि नहीं यह सब कुछ नहीं होता, लेकिन यहां पर बात भूत प्रेतों की नहीं हो रही है, इसे का आप फटा के उठेगती है, हर बडा के उठेगती है, सपना दूट जाता है, जाग जंग जाती है, तो जगें में मुस्नी चीजीं निकमति उसके पती को भी सुन जाती है, फोटों उसके आँ से गिर जाती है, और वो इतनी परेशान है, इतनी सुन्ने हो Państwo, जो गरिए याशोध नाम नहीं नहीं रमेश ऐसे चिला रहे इस चीग वो देती है लीद में नहीं यह दो जगने के बार तो चीग सुनकर नरेंद्रजाथता है उसके पती वो अधेर उम्ही पती वीज अब इस उम्र में आके लोग चश्मा लगाने लगते हैं वैसे चश्मा लगाने की कोई उम्र नहीं होती लेकिन वह उट करके अपने बेट से अपना चश्मा लगाता है विचारा लाइट ओन करता है और पहती साहन भूती और दर्द के भाव से अपनी पत्नी की तरफ देखता है यशोदा लंबी साथ छोड़कर दुख के साथ उसको आवाज लगाता है यशोदा सपने के प्रभाव में डूबी है पत्थर के बुट की तरह खामोश वो यू है बिलकुर उसको सुनाई नहीं दे रहा है कि उसको उसके पतिनी आवाज लगाई थी वो यशोदा के अब कंदे बरहात रख्के पूछता है यशोदा क्या फिर रमेश का कोई सपना देखा क्या फिर से तुम को रमेश का सपना आया पलंग को उसके पास बैड़ हुस laptop भी नज़त है ये शोदा की आखों से आशोगा है नेंद्र रमेश की फोटो देखता है दूखी होता है फोटो उठाकर पासपडी胃 मेज़ब मेच हुं रखता विस होदा निम昨 apart कि यह जोटा चौकती है और जैसे जागती आंपी से सपना तोटा हो है कि ऐसे क्या हुआ एकदम वो सांस लेकर है जैसे तंदरा तूटी हो सपना भंग हुआ नरेंद्र कुछ से क्या हुआ यह शोदा भावा वेश में पलंग पर बैठे नरेंद्र की छाती से चिपट कर फूट फूट कर रोब पढ़ती है शोदा पलंग के पास बैठे अपने पती के छाती से चिपट जाती है और बुरी तरह रोती है और रोती हुए कहती है रमेश को किसी ने गोली मार दी ने या जिस चीज के लिए बहुत बियार करती है या जिस चीज के लिए बहुत बेहराई से सोच लेते हैं उसके सपने आ जाते हैं जब चित्त में कोई चीज घर कर जाए किसी चीज के लिए intense desire हो या किसी चीज से डर हो दोनों ही स्थितियों में सपना आ जाता है इसको अपने बेटे से बहुत प्यार है और यह उसको वापस पाना चाहती है घर लाना चाहती है और इसकी जान का खत्रा भी मैसूस करती है इस के लगती है और अ don 對 अभूति की शनूमूति से ठटा वह उसकी पीट पर सान भूति से ठटा पाता है तो तो अपने पैरंट पो कस के पकड़ लेता है इसी तरह से जब हम बड़े हु कि अगं पेरेेंस नहीं हों हमारे साथ हमारे पास ग्रेप राएक तो जो भी दोस्त जो मारकिय कुणा ही हम उसको अना पकड़ लेती हैं नरंद्र नियेंगतार पिता लोटरो तो उसको पास हो उसɹriage,अगे आप सपन पर एकार मा करो तो तो मेरा सपना शाकार कर दो मेरा ही सपना साकार कर मुझे मेरा मेरा बेटा बत्क वापस ला दो छालोओ और वो सपनेपर मेरा भरोसा हिगा करों तो मेरा इस सपन है percent मेरा बेटा मुझे मिल जाए तुम वही लादो कास मैं ऐसा कर सकता है अशोदा नीराश शक्तिहीन स्वर में वो जवाब देता है कास मैं कर पाता है अशोदा रमेश ऐसी सियाह सरहतों के पार चला गया है जहां से लौटना ना मुंकिन है बहुत तूर चला गया सियाह सारहत का मतलब काले किनारे कांदा आधाक कानून नावरिक जिन्जीवन जीवन जो फिलहाव दूर है लाना बहुत मुश्किन है जब यह ऐसा बोलता है कि जे俺 से लटना मुंकिना हुज उसे उसे बोलते ही इसको लगा इसकी माँ को रमेश की माँ को भी शायद बाप कुछ और अपसुरून बोलने वाला है उसके पहले उसके मुझ पे हाथ रख देती है नहीं ऐसा मत कहो है हम कितने भी साइंटिफिक सोच वाले हो अब शब्द भी बुरे लगते हैं और बद्व कि आशंता से भी हमारा मन कांप उठता है जैसे इसको लगा कि इसका पती बोल रहा है कि क्या मता वो लोटे नहीं लोटे उसके जीवन का भरोशा नहीं भरोशा नहीं बोलने भी देती है उसके पहले क्या देती है कि नहीं नहीं ऐसा मत को यह कहता है फाबों पर नहीं हकीक हंसे बहुत दूर चला गया है और वह दूर दूर के लिए वह काम के खारण गया हैं उसकी हम सब समसे सानुदिरू गृ्ट में सरक्षारति भी नहीं नहीं कर सकते हैं यह शोदा कि आंशों की बाढ़ यह सब ब्रेकेट में जो जो लिख नहीं आएगा लेकिन जिसने यह शोदा का रोल किया है उसके आंकों से उसमें लगा अतार तब आशों बढेंगे तो अभी जो यह शोदा है वो रोल रही है नरेंद्र यसोदा के आँसों देखकर कहता है यसोदा देखकर गोर और अपना खून आँसों में मत बहा कोई फाइदा नहीं है तुम्हारा खून बहरा है यसोदा के जरीए यसोदा कहती है इनमें क्या करूं नरेंद्र क्या करूं यरेंद्र कहता है हिम्मत से काम लोय शोधा एक आदत होती है हमारी हम कितने भी निराश हूँ हमारा दोस्त हमारे सामने रोता है तो हम उसको कहते हैं होसला रख हम रो रहे हो लेकिन हमारे सामने कोई और होने लगे तो जचंशे अपने आसम पोच कर पहले उसको चुप कराने लगते हैं यह नेचुरर है, यही सुन्दर है वह उसको कहता है अमद बहाँ और हिम्मत से काम ले यहुदा कहती है अब हिम्मत कहां से लहूं मैं कहां से ला रहा हूँ देख कभी रोता हूँ तेरे तरे मुझे देख मेरे पास भी तो हिम्मत है कभी तुरे मुझे रोते देखा नरंद तुम सामने नहीं छुप छुप कर सिया हरातों में तन्हा आंसु बहाते तुम सामने नहीं रोते लेकिन तुम रोते हो चुप चुप कर अंधेरी रात में ये मुझे पता है मैंने कई बार रात को तुम्हें आगे बोनती नहीं है ब्रैकेट में है कि नरंद का दिल भराया है उसकी आँखों में आशों चल चलाते हैं नरंद की आँखे लेकिन इतना तर्ते करते की भराते हैं नरंद का तहां नहीं नहीं रोता हूं ये शोदा कहती है नहीं रोते हैं ये शोदा हाथ बढ़ा कर उसका चस्मा उतार लेती है नरंद की आँखों से आशी उधाराएं बहपड़ती है नरंद की आशो आशो देखकर ये शोदा केभी आशो आजाते हैं रोश्नी बुझती है रोश्नी बुझती है का मतलत अब दिर से चेंज होगा जब रोश्नी जलेगे तो दिर से परिवर्तित होगा आज हम लोग इतना ही करेंगे एक युवा बेटे के गुम्रा हो जाने के बाद में उसके मा बेटे की जो हलत होती है युवा बेटा हो या छोटा बच्चा हो किशोर मुरका हो कोई भी हो जब संभ्रान सुशील सज्जन बैक्ती के सामने उसका कोई अपना गलब रहा पर चल परता है तो उसको तकली होग हो और चुकी वो धीरे-धीरे आज छोड़ रहा होता है उसकी घरवापसी के लिए तो वो और भी ज़्यादा हताश हो जाता है ये दोनों पती-पत्नी फिलहाल इसी मना इस्तिती से घुशर रहे हो इसके आगे का भाग हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आज इतना ही देखते रहे बने रहे है वे नाइस डे